दॉक्टर ने बोला है कि इनको ये बिमारी हो रही है, इनको ये रोप हो रही है, इनको ये तक्ति आप डॉक्टर को दिखाओ, जाज कराओ, डॉक्टर दवाई दे, उसको खाओ, डॉक्टर भी शंकर का एक रूप है, जैसे शिव महामर्त्युंजे है, तो जगत के जितने ये भी महामर्त्युजे का प्रतिभिम्ब सुरूप है, आप इनको दिखाओ, डॉक्तर भी शंकर का एक सुरूप है, ऐसा नहीं कि तुम डॉक्तर को नहीं मानोगा, डॉक्तर शिव का एक अत्व सुरूप माना, महामर्त्युजे माना, आप दिखाओ, पर यहां सास्त्र करता श्यो महापुराण की कथावर्णन करती है जब तुम जाच कराने के लिए जा रहे हैं तुम्हें लग रहा है कि डॉक्टर ने बोला है कोई बड़ी बिमारी ये गठान है और ये गठान ये काट गरवाशे में आ गई ये काट कहीं शरीर में आ गई और तुम्हें लग रहा है कि ये तकलीद देगी और जाच के लिए जाएगी उसके पहले जब आप डॉक्टर के जाच कराने के लिए जाओ उसके पहले उशा का जल अगर महादेव जी की जो जलाधारी होती है सब को नजरा रहा है इसके पीच में एक लाइन है वशुक सुन्दरी का इस्थान राइट में गणेश जी कार्थिकेजी शिवलिंग के ऊपर जो जलाधारी रहती है जिसमें से बून बून पानीट पकता है ये शंकर भगवान की पांच लड़कियां जया, विशहरा, सामलीवारी, दवतली, देव शिवजी की पांच मिड़ी जब तुम्हें लग रहा है कि कोई बड़ी पिमारी अमारे शरीर में प्रवेश कर रही है और डॉक्टर कर रहे हैं कि इसकी जांच होगी उसके पहले कुशा का जल डाब का जल यह अशुक सुन्दरी का इस्थान जहां पर है और शिवलिंग का जह स्थान इसके पीच में जो जगा खाली पड़ी रहती है इस स्थान पर अगर हम कुशा का जल डाब का जल चड़ा देते हैं और उस जल को उस स्थान पर जहां तुम्हें लग रहा है कि इसकी जांच होने जारी उस स्थान को लगा कर चांच के लिए जाते हैं कभी जिंदगी में बड़ा रोग प्रविश्क कर ही नहीं सहां पुशा का टाब का जो जल होता है यह साधारन जल नहीं होता मारा जी कि इसको साधार है नहीं कि आजकल तो कपड़े के आसान आ गए मेरी बुजुर्ग माता यहां पर बेटी है बुजुर्ग